साथियों, मैं आप सभी से एक और महत्वपण बिंदू के भी चर्चा करना चाहता हूँ, आप भली भात ही जानते हैं, कि आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्टर के बिना, देश का विकास, देश वास्यों के जीमंस्तर को सुधारने का प्रयास सफल नहीं हो सकता। लेकिन हमने देखा हैं, कि Environment Clearance के नाम पर देश में आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्टर के निर्मान को कैसे उल्जाया जाता था, आप जिस जगा पर बैटे हैं न, ये एकता नगर में, ये हमारी आँखे खोलने वाला उदारन है, कैसे अर्बन नक्सलों ने, विकास विरोधिय ने इस इतने बड़े प्रकल्ब को सरदार सरोवर डैम को रोक के रखा था, आपको जान करके हरानी होगी साथियों, ये जो सरदार सरोवर डैम ये एकता नगर में आप बैटे हैं न, इतना बड़ा जलास ही देखा होगा आपने, इसका सिलान्यास देश आजाध होने के सरदार वलो भाई पटेल ने बहुत बड़ी भूमिकाने पाई थी, पंडित नहरू ने सिलान्यास किया था, लेकिन सारे अरवन नक्सल मैदान में आ गए, दुनिया के लोग आ गए, अपरचार किया, ऐसा ये परियावरन विरोधी है, यही अभियान चलाया, और बार बार उसको रोका गया, जो काम की शुरूवात नहरू जी ने की थी, वो काम पूरा हुआ मेरा आने के बाद, बताइए, कितना देश का पैसा बरबाद हो गया, और आज वही एक तानगर, परियावरन का तिरसर क्षेत्र मन गया, मतलब कितना जूट चलाया था, और यह अरवन न मिल जाता है कुछ लोगों का, साथियोब भारत में विकास को रोकने के लिए, कई global institution भी, कई foundation भी, ऐसे बड़े पसंद आने वाले विशे पगड़ करके तुफान खड़ा कर देते हैं, और यह हमारे अरवन निक्सल, उसको माथे पर लेकर के नाचते रहते हैं, और हमारी ह रुका बटाए जाती है, परियावरन की रक्षा के समय में कोई compromise न करते हुए भी, संतुलित रुप से विचार करके, हमें ऐसे लोगों की साजीसों को, जो वर्ल्वेंग तक को प्रभावित कर देते हैं, बड़ी-बड़े जूडिसरी को प्रभावित कर देते हैं, इतना आप प्रचार कर देते हैं, चीजे अठक जाती है, मैं चाहता हूँ कि हमें इन सारे विश्व में एक बड़ा होलिस्टिक अप्रोच अप्रोच अपना कर आगे बढ़ना चाहिए, साथियों, हमारा प्रयास होना चाहिए, कि बेवज़ परियावरन का नाम लेकर, Ease of Living और E कोई बाधा ना खड़ी करे, कैसे बाधा बनती है मैं उदान देता हूँ, मैं गुजरात में पानी का संकट हमेशा रहता है, दस साल में साथ साल अकाल के दीन रते थे, तो हमने च्यग्रेम का बड़ा अभियान चलाया, हम चाहते हैं फोरेश में भी पानी का प्रमंध हो, तो हम फोरेश में परवत की जो धलान होती है, उस पर छोटे-छोटे एंडे डाइनिंग टेबल जितने छोटे-छोटे-छोटे तालाब बना दा है, बहुत छोटे तालाब, दस फूट लंबे हो, तीन फूट चौड़े हो, दो फूट गहरे हो, और उसके पूरे लेयर बन किसे देता हूँ, आप चेकडेम बनाईए, पानी बचाईए और जंगलों को ताकत दीजिए, तब जाकर करके बिड़ी मुश्किल से मैं वो काम कर पाया था, मतलब हम एनवार्मेंट के नाम पर, फोरेस में भी है कर पानी का प्रभन नहीं करेंगे, तो काम कैसे चलेगा है साथियों हमें याद रखना है कि जितनी तेजी से एनवार्मेंट क्लियरंस मिलेगी, उतना ही तेजी से विकास हो, और कॉंप्रोमाइज किये बिना ही हो सकता है, मुझे बताए गया है, आप सभी राज्यों के लोग बैटे हैं, आज की तारीख में, एनवार्मेंट क्लियर का आपके मंत्रा लयों में पैंडिंग पड़े हुए हैं, इसी तरह फोरेश क्लियरंस के भी करीब करीब साड़े छे हजार प्रोजेक्ट, उनकी एप्लिकेशन आपके टेबलों को लटके पड़ी हुए है, क्या साथियों आज के आध्धुनिक यूग में, आचा वो भी त क्लियरंस में देने में गती लानी चाहिए, हमने रुकावट नहीं बनना चाहिए, आप अंदाजा लगा सकते हैं, पेंडेंसी की वज़र से हमारे पोजेक्ट लोगों को फैदा नहीं होता है, खर्च भी बढ़ जाता है, समस्य बढ़ जाती है, हमें कोशिश करनी चाहिए, पेंडेंसी कम से कम हो, और जिन्यूवन केस में ही पेंडेंसी हो, तेजी से क्लियरंस मिले, इसे लेकर हमें एक वर्क एंवार्मेंट को भी बदलने की जरू होता है, जो एंवार्मेंट रक्षा गेम बात करते हैं तो वर्क एंवार्मेंट भी चुकते से ग lost तक के फरल शचे में दो का मिमिल रही है नहीं है थूए reason लिखती है कि कभी भारत शरकार के डेपार्ट्म्ट मुझे चिंठ्या लिखते वित को अठा jumping फटाफट राज्यों में भी केंद्र में भी क्लियरंस शुरू हो जाता है मतलब अगर एंवार्मेंट के इश्यों होते तो क्लियरंस नहीं होता तो कोई नू कोई ऐसी बाते हैं धीलापन है वर कल्चर ऐसा है जिसके काण हमारी गड़बड हो रही है और इसले मैं आप से आग्रा करूँगा कि हमें सब ने मिलकर के केंद्र हो राज्य हो या स्थानी श्वराज्य हो यह डिपार्टमेंट हो वो डिपार्टमेंट हो मिलकर के काम करेंगे透ीं तो ऐसी कोई रुकावट नहीं आए अब आप देखते हैं टेकनोलोजी का उपियों ह परिवेश पोर्टल आप समने देखा होगा। शेसो दिन से ज़्यादा समय लग जाता था क्लीरंस में और टेक्नोलोजी के मदद से उससे ज़्यादा अच्छे ढंग से साइंटिफिक तरीके से काम होता है और सिरफ 75 दन के अंदर काम पूरा हो जाता है। परियावरन सिकृति देने में हम नियमों का भी ध्यान रखते हैं और उन छेत्रों के लोगों के विकास को भी प्रात्फिकता देते हैं। यह economy और ecology दोनों के लिए win-win situation होती है। आपको मैं एक और उधान देता हूँ। अब एक कुछ सब्ता पहले ही केंदर सरकार ने दिल्ली में प्रगती मैदान टनल को देश को समर्पित किया है। इस टनल की वज़े से दिल्ली के लोगों की जाम में फसने की परिशानी कम हुई है। प्रगती मैदान टनल हर साल 55 लाख लीटर से जादा इंदन बचाने में भी मदद करेगी। अब यह परियावरत की रक्षा है। इससे हर साल करीब करीब तेरा हजार टन कार्बन एमिशन कम होगा। एक्सपर्स कहते हैं कि इतने कार्बन एमिशन को कम करने के लिए हमें छे लाख से जादा पैड़ की ज़रूत पड़ती। यहाने डेवलोप्मेंट की उस काम ने परियावरती भी रक्षा की। यहनि फ्लाइववर हो, सडके हो, एक्सप्रेस्वेव हो, रेलवे प्रोजेक्स हो। इनका निर्मान कार्बन एमिशन कम करने में उतनी ही मदद करता है। क्लिरंस के समय हमें इस एंगल को नजरंदा नहीं करना चाहिए। क्लिरंस इस एंगल को क्लिरंस आएवर के एंगल क्लिवेक्स हो, इस एंगल के अचल रहें करने हो, यह प्रता है।